कहते हैं कि आदतों का हमारी लाइफ पर बहुत बड़ा इंपक्ट पड़ता है। करते हैं आज की समरी को Million Dollar Habits जिसे लिखा है ब्रायन ट्रेसी ने तो इस समरी के अगर बात की जाए तो सबसे पहले क्या आप भी Millionaire बनने का सपना देखते हैं अगर आपका जवाब है कि हाँ ये भी कोई पूछने वाली बात है तो ये समरी आपको जरूर पढ़नी चाहिए अपने देखे थे और वो लोग भी आपकी तरह गरीब थे या कम पड़े लिखे थे उनके पास कोई खास स्किल भी नहीं थी मगर इन सब के बावजूद वो सारे चैलेंजिस को पार करके सक्सेस्फुल बने तो आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं आप कौन हो कहां से हो क्या क आप भी वही कीजिए जो इन सभी लोगों ने किया दरसल सक्सेस्फुल लोगों की कुछ अच्छी आदते होती है जबकि अन्सक्सेस्फुल लोगों के पास बैड हैबिट्स होती है यानि कि बुरी आदते तो ये समरी आपको उन सारी अच्छी आदतों के बारे में इब सबसे पहले हम समझते हैं you are you do यानि कि आप जो करते हैं आप वही है जरह उन लोगों के बारे में सोचिए जो आपको most successful लगते हैं ऐसा क्या है उन्में जो उन्हें successful बनाता है उनकी कौन सी खास habit है जो उन्में आप से जादा successful बनाती है आप जहां पहले थे आज भी वहीं है और इसकी वज़े सच मानिए आप खुद ही है आपका present time यानि आपका जो भी आज का scenario है जो भी situation है वो आपके actions, आपकी choice और आपके decisions की वज़े से है जो आपने खुद चूज किये है और यही decisions आपका future भी decide करेंगे तो बगर आप भी successful बनने का सपना देख रहे है तो आपका ये सपना पूरा हो सकता है सब कुछ आपके हाथ में है यकीन मानिए आपके लिए कोई भी limit नहीं है ये और बात है कि अगर आप खुद के लिए limit समझ लो तो फिर कोई आपकी help नहीं कर सकता आप खुद अपनी success पर control कर सकते हो सब कुछ आपके thoughts, आपके words और आपके actions पर depend करता है जो आज से आप अपने life में apply करने वाले हो आपकी daily life के 95% काम ऐसे है जो आपकी habits है और successful लोग success habits की practice करते हैं रोज उन्हें repeat करते हैं यही चीज तो उन्हें और उसे अलग बनाती है तो आपको भी इन्ही success habits से शुरुआत करनी है ये भी ध्यान रखिए कि हम अपनी बुरी आदतों से छुटकारा पा सकते हैं और अच्छी आदतों को practice में ला सकते हैं जोर्ज वाशिंग्टन यूएस के first president थे जब वो teenager थे तो उन्होंने एक किताब पढ़ी थी The Rules of Civility and Decent Behavior उन्होंने इस बुक की सारे 110 rules यानि की 110 नियमों को अपनी छोटी सी notebook में लिख करके रख लिये थे तो हर रोज वो उन rules को पढ़ते और एक एक करके उनकी practice करते थे इस बुक की वज़े से उनके अंदर अच्छी आदिते develop होना शुरू हुई और इस तर अपनी teenage की उम्र से ही उन्होंने इन नियमों की इन rules की practice करनी शुरू कर दी थी फिर जब बड़े हो करके वो politics में गए तब तक good behaviors उनकी daily life का part बन चुके थे इन अच्छी आदतों को apply करने में उन्हें जरा भी मुश्किल नहीं होती थी तो इसी लिए आप भी practice कीजिए और repeat कीजिए फिर आपके अंदर भी automatically अच्छी आदते आ जाएगी और बुरी आदते आपको छूबी नहीं पाएगी इसी के साथ अब आगे बात करते हैं कि आपकी habits आती कहां से है वेर यॉर habits come from आये जानते हैं इनसान के brain के अंदर 20 million के करीब neurons होते हैं और इन में से हर एक neuron बाकी के 20,000 neurons से connected रहते हैं और हम लोग अपनी daily life में इन neurons का एक छोटा fraction ही use करते हैं तो ज़रा imagine कीजिए कि आपके पास अभी इस वक्त brain की कितनी potential है जो आप use ही नहीं कर रहे हैं लेकिन successful लोग करते हैं बलकि बहुत जादा करते हैं इसलिए आलस को छोड़ दीजिए, mediocre और bitterness की आदत को छोड़ दीजिए यानि की कड़वाहट को अपने दिल से निकाल दीजिए क्योंकि अभी भी time है आप life में मनचाहा change ला सकते हैं आपके दिमाग में किस तरह के thoughts आते हैं जादा तर आपके mind में क्या चलता रहता है ये बात समझ लीजिए कि आपके विचार ही आपकी किसमत को बदल सकते हैं आप उनी चीजों को attract करते हैं जिनके बारे में आप अकसर सोचते रहते हैं जैसे कि अगर आप हमेशा पैसे और success के बारे में सोचेंगे इसलिए हमेशा positive सोचिए अपने विचारों पर control रखिए negative thoughts को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दीजिए practice और repetition से आपका mind सिर्फ positive बाते सोचेगा और आप पहले से जादा खुश और successful फील करेंगे तो इस book के author Brian Tracy ने अपनी इस केताब के थ्रू अपनी success story शेयर की है उनकी family भी ना काफी जादा गरीब थी उनके फादर के पास कोई stable job नहीं थी इसलिए Brian को 10 साल की उम्रे से काम करना पड़ा उन्होंने अपनी neighborhood में कई type की चोटी मोटी jobs की उन्होंने पडोसियों के लॉन की घास काटी सूखे पत्ते उठाए और newspapers भी डिलेवर किये उन्होंने अपनी दो वक्त के खाने और कपड़े का खर्चा खुद ही उठाया फिर जब वो टीनेजर थे तो उन्होंने एक छोटी होटल में बर्तन धोने का काम किया वहाँ पर बर्तन घिस्ते घिस्ते वोए ब्रायन खुद को बड़ा लखी मानते थे ब्रायन को पैसे की इंपोर्टेंस छोटी उम्रे में ही समझ में आ गई थी इसलिए उन्होंने हाई स्कूल की पढ़ाई को ड्रॉप करके पैसा कमाने का डिसिजन लिया उन्होंने कई सारी फैक्टरीज और कंस्ट्रक्शन साइट पर काम किया उन्होंने बड़े-बड़े फर्म्स में भी काम किया तो इस तरीके से 20 साल की उम्रे में वो एक सेल्समेन बने ब्रायन घरो और ऑफिसेज में जाकर कि डिफरेंट टाइप के प्रोड़क्स पेचते थे उनकी हालत ये थी कि वो अपने दो वक्त के खाने के लिए भी सेल्पर डिपेंड थे एक रात जब वो अपने बोर्डिंग हाउस में आराम कर रहे थे तो उन्होंने सोचा ऐसा क्यों होता है कि कुछ सेल्समें धेर सारी सेल्स कर लेते हैं और कुछ सेल्समें बिल्कुल भी सेल नहीं कर पाते तो अगली सुबह ब्रायन ने एक ऐसी हैबिट शुरू की जिसने उनकी जिन्दिगी को ही चेंज कर डाला और ये habit थी successful लोगों की habits को learn करना और उसे अपने life में apply करना तो एक दिन उन्होंने हिम्मत करके अपने company के एक sales agent का number मांगा अब कौन से टेकनिक यूज करते हो जो लोग हमेशा आप से कुछ ना कुछ खरीद लेते हैं Brian ने पूछा तो उस agent ने उन्हें अपना एक secret बताया जिसे Brian ने भी अपने customers के साथ try किया और फिर उसके customers भी उसके सारे products को खरीदने लगे Brian ने selling से जुड़ी हुई काफी सारी किताबे पढ़नी शुरू कर दी थी इसके अलावा Brian sales seminar में भी जाते थे और sales के audio lectures को भी सुनते थे उन्होंने जो कुछ भी सीखा था उसे वो तुरंट apply करते थे और इस new habit के वज़े से Brian काफी sales करने लगे थे उनका promotion भी हुआ अब वो sales manager बन गए थे और Brian ने जो कुछ सीखा था अपने team members के साथ ये सारी बाते उन्होंने शेयर की और उन लोगों को भी improve करने में मदद की तो इसी learning के साथ अब आगे बात करते हैं the master program of success यानि कि success का master program क्या है आईए जानते हैं ये बिलकुल simple है हर रोज हर minute successful लोग उस चीज़ को हासल करने के बारे में सोचते हैं जो वो चाहते हैं और इसी वज़े से वो हमेशा ऐसे decision लेते हैं जो उन्हें उनके goals तक ले जाए जबकि unsuccessful लोग ठीक इसका उल्टा सोचते हैं उन्हें हमेशा यही लगता है कि जो उन्हें चाहिए उन्हें मिल नहीं पाता short में बोले तो unsuccessful लोग सिर्फ complain करते हैं शिकायत करते हैं और दूसरों को blame करते हैं तो आप decide कीजिए कि आपको क्या बनना है choice आपकी है यहाँ पर हम एक example लेते हैं कि हमारे thoughts कितने ज़्यादा powerful हो सकते हैं मान लीजिए कि आप हर साल 50,000 डॉलर कमाने का goal रखते हैं अब सारा time यही सोचते हो कि यह amount आप कैसे कमाएंगे आप खुद को और साथा productive बनाना चाहते हो फिर चाहे आपके office में कुछ भी हो या economy कैसी भी चल रही हो आप वो 50,000 डॉलर पैसे कमाके रहेंगे अब अगर आप 1,000,000 डॉलर का goal रखते हो तो कैसा रहेगा आप किसी भी तरीके से यह पैसा कमाना चाहेंगे अब अगर मान लेजी आपकी job चली जाती है तो आप कोई नई job ढूंड लेंगे या business करना शुरू कर देंगे क्योंकि आपको किसी भी तरीके से वो 1,000,000 डॉलर अर्ण करने है तो imagine कीजिए कि आपकी life कितनी amazing हो सकती है तो अपने सबसे बड़ी dream के बारे में सोचिए और उसी को अपना goal बना लीजिए बस ये सोचिए कि आप अपना goal कैसे अचीव करेंगे आपकी success का यही master program है success की सबसे most important habit है self discipline ये वो habit है जो आपसे वो करवाती है जो आपको करना चाहिए फिर चाहे आपका मन हो या ना हो जैसे कोई muscles practice से strong बन जाती है वैसे ही practice से self discipline की habit भी strong बनती है और आपके अंदर जितना जादा self discipline आएगा उतनी ही आपकी life बहतर बनेगी तो इस example से ये सबक लेते हुए अब आगे बात करते है आप अपने करियर में खूब पैसा कमाने के लिए जो कर सकते हैं कीजिए और अगर आप अच्छी आदितों को good habits को follow करते हो तो एक दिन आप मिलेनियर ज़रूर बनोगे जो लोग positive mindset रखते हैं उन्हें successful होने के बेशुमार मौके मिलते हैं 1990 में यानि के 1990 में सिर्फ वो 5000 के करीब American लोग मिलेनियर्स हुआ करते थे और सन 2000 में यानि के 2000 में 5 लाख American मिलेनियर्स हुए तो इनमें कई सारे तो multi-millेनियर और बिलेनियर्स थे और सबसे important बात तो ये थी कि ये सब के सब अपने दम पर अमीर बने थे इनमें से कोई भी खानदानी अमीर नहीं था ये लोग अलग-अलग बैक्ग्राउंड से बिलॉंग करते हैं कुछ तो अच्छे पड़े लिखे हैं और कुछ काफी गरीब थे जिनके पास मामूली education थी इनमें से कुछ ऐसे भी थे जो adopt यानि गोद लिए गए थे इन लोगों में काफी ऐसे migrant भी शामिल थे जो खाली हाथ अमेरिका काम की तलाश में आई थे बिना किसी help या किसी special skills के इन लोगों ने काफी struggle किया इवन इन्हें ठीक से English बोलनी भी नहीं आती थी और बावजुद इसके इन्होंने अपने लाइफ में इतनी improvement की है इतना कुछ अचीव किया क्योंकि इन्होंने good habits की यानि की अच्छी आदतों की practice की एक बार नहीं बलकि बार-बार और finally successful होकर दिखाया तो एक ऐसे ही good habit है जो आप शुरू कर सकते है वो है saving experts का मानना है कि इन्सान habits बनाते है इसका मतलब है कि हमारे सामने जैसी भी condition हो हम लोग उसी हिसाब से ढल जाते है जैसे कि आप अपनी हर महीने की salary का 1% बचाते हो तो आपको बाकी के 99% salary से गुजारा करनी की आदत हो जाएगी आपको इसमें जरा भी मुश्किल नहीं होगी मान लिजी कि अगर आपकी salary हर महीने $2,000 है तो उसका 20% saving आपको करनी है इस पैसे को हाथ भी मत लगाओ बागी के $1,980 से आपको खर्चा चलाना होगा एक saving account खोल लीजिए या कोई piggy bank बना लीजिए और अपनी saving के पैसे आप उसमें डालते रहिए जब आप saving करते हो तो उस पैसे को एकदम भूल जाएए इसे अपने budget में शामिल ही ना करे चाहे कुछ भी हो जाए पर इस पैसे को खर्च मत करो कुछ महीनों के बाद आप 1,980 यानि की 1,980 डॉलर में गुजारा करना सीख जाओगे आप चाहे तो और जादा saving करने की कोशिश कर सकते हैं खुद को challenge कीजिए कि आप 40 डॉलर मंतली save करेंगे और saving का amount धीरे धीरे बढ़ा करके मंतली 200 डॉलर कर लेंगे और फिर आप देखेंगे कि 2 साल बाद आपके account में 2400 डॉलर पैसी की saving होगी तो इस situation में अब आप खुद को financially independent बोल सकते हो तो इस बढ़िया सी saving वाली habit के साथ अब बात करते हैं उन आदतों के बारे में जो आपको जल्दी promotion और जादा पैसा दिलाएगी यानि कि Henry Ford निकपर कहा था life में successful होने के लिए आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि आप क्या करने के लिए पैदा हुए है और फिर वही काम कीजिए जो करनी के लिए आपने जनम लिया है अगर आपको भी अपना काम प्यारा है तो आप जादा earning भी करेंगे और आपकी तरक्की भी होगी ये काफी simple सा formula है इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि जो काम आप कर रहे हो या जो आपका career है वो आपके लिए सही है या नहीं जैसे कि विक्टर फ्रैंकल man search for meaning book के writer है और विक्टर मानते है कि चार टाइप की jobs होती है पहली job जो सीखने में भी hard होती है और करने में भी अब जैसे कि book keeping या accounting को इले लीजिए अगर आपको calculation यानि हिसाब किताब रखना या list वगरे बनाना जरा भी पसंद नहीं है तो ये job आपके लिए नहीं है आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए आपको इस काम में मज़ा नहीं आएगा दूसरी job है जो सीखने में मुश्किल है पर करने में आसान जैसे कि airplane उडाना या software programming करना सबको पता है कि ये काफी technical knowledge वाला काम है और सीखने में मुश्किल भी है पर अगर आप इसकी practice करते आ रहे हैं तो ये आपको एकदम effortless लगेगा तीसरी job वो है जो सीखने में तो easy है पर करने में मुश्किल जैसे कि लकड़ी काटना या गड़े खोदने का काम इसके लिए तो आपका physically fit होना बहुत जरूरी है वरना आपसे ये काम नहीं होगा और आगे number 4 पर जो job है वो है सीखने में easy और करने में भी तो इस तरीके से आपको पता चलेगा कि कौन सा काम आपके लिए एकदम perfect है बेशक जो काम आपके natural talent और skill से match करेगा वही job आपको easy लगेगी और उसी काम में आप अपना best result दे सकते हैं क्योंकि हर इंसान एक unique talent लेकर के पैदा होता है हम सब के अंदर कोई न कोई quality होती है बस हमें वही activity अच्छे लगती है जिसमें हम enjoy भी करते हैं और उसके expert भी बन जाते हैं तो यही activity आपकी source of living बन जाए तो हमें successful होने से कोई नहीं रोक सकता Brian Tracy ने एक special habit डिवलप की जिससे उनकी जल्दी promotion हुई और जादा कमाई भी हुई यह habit थी जादा responsibilities को लेना जादा जिम्मेदारिया लेना Brian एक बड़ी company में job करते थे उन्होंने छोटी position से अपना career शुरू किया उनका छोटा सा cubical office था जहां से वो अपना काम करते थे पर Brian इस position से बिलकुल भी खुश नहीं थे उन्हें एक बीचेनी feel होती थी वो अपने manager के पास गए और उन्होंने कहा कि मुझे और बड़ी responsibility वाले काम चाहिए क्योंकि actually में वो simple काम से बोर हो चाते थे इसलिए उन्हें कोई challenge वाला काम चाहिए था manager उनकी तरफ देखने लगा और सिरह ला करके मुस्कुराया उसने brian से बोला कि वो इस बारे में कुछ सोचेगा और अगले कुछ दिनों तक brian को जब भी मौका मिलता वो manager से वही बात बोलते फिर एक दिन manager ने उन्हें बोला कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक काम है हालंकि manager ने उन्हें जो काम बोला था वो brian के job profile का part नहीं था फिर भी brian तुरंत उस काम में जुड गए उन्होंने ज़रा भी time waste नहीं किया जपना उनसे हो सकता था उन्होंने किया और manager को task submit कर दिया तो इस काम से manager काफी खुश हुआ इसके बाद brian ने उनसे ऐसे और काम देने को बोला फिर manager उन पर trust करके उन्हें और भी ज़ादा challenging task देने लगा और brian हमेशा बढ़िया से बढ़िया काम करके देने की कोशिश करते थे तभी एक दिन manager के पास एक बहुत बढ़ा project आया और उसने brian से पूछा कि तुम इस काम का charge लेना चाहोगे इससे पहले brian ने कभी भी इतना बड़ा task handle नहीं किया था लेकिन उन्होंने तुरंत हाँ बोल दिया और अपनी best performance दी उसके बाद तो उनके पास एक के बाद एक बड़े बड़े project साते चले गए सिर्फ एक साल के अंदर brian की promotion हो गई थी और ये सब हुआ उनकी बहुत ही अच्छी habit की वज़े से यानि की जिम्मेदारिया लेना, जादा responsibilities लेना अब brian tressy के अंडर में तीन teams काम करती थी उन्हें एक बड़ा सा office मिला जहां से बाहर का खूब सूरत नजारा दिखाई देता था उनकी income double और triple हो गई थी brian अपनी company के go-to guy बन गए थे और अब वो एक बड़ा घर और बन पसंद कार ले सकते थे तो इस सही के से brian की और responsible बनने की habit ने उन्हें इतनी जल्दी, इतनी बड़ी success दलाई थी तो इस कहाने से सबक लेते हुए अब हम आगे बात करते हैं habits of top business people यानि की top business लोगों की habits के बारे में आईए इससे समझते हैं clarity based habit है जो आपको अपने business में apply करनी चाहिए आपको अपने mission या purpose को लेकर के एकदब clear होना चाहिए वो क्या चीज़े जो आप अचीव करना चाहते हो आप अपने customers को क्या देना चाहेंगे आप अपने business से कितना profit कमाने की इच्छा रखते हो अगर आपके goals clear है तभी आप right decision ले पाएंगे जिस example के लिए NT&T company का mission है bring telephone service to every American इस company का 100 सालों से यही mission चल रहा है और यही company की success का secret है आप अपने business में भी कोई goal set कर सकते हो जैसे अपने customer को best products और services प्रोवाइड कराना जिससे कि आपका profit हर साल करीब 15% तक increase हो आपको कितना profit कमाना है और कब कमाना है इसे लेकर आपका mind एकदम clear होना चाहिए और इस तरीके से आप off track भी नहीं होंगे इसी के साथ अब आगे बात करते हैं habits of personal effectiveness यानि की high income एक fulfilling job, अच्छी सेहत, एक प्यारा सा परेवार जिसके साथ आप फुरसत के धेर सारे पल बिताए और यह सब आपका हो सकता है आपको एक के लिए दूसरे की कुरबानी नहीं देनी पड़ेगी यहाँ पर effective लोग कुछ ऐसी effective आदतों को adopt करते हैं, कुछ ऐसी आदतों को अपनाते हैं जो ने life के हर field का all rounder बनाती है उनकी professional life के साथ personal life भी शांदार होती है जिस example के लिए हम जॉनी को लेते हैं जो ब्रायन ट्रेजी के advanced coaching and mentoring program में एक client है ब्रायन ने जॉनी और अपने हर client से promise किया है कि वो लोग life में double earning के साथ double enjoyment भी करेंगे जॉनी को पहले तो इस बात पर यकीन ही नहीं हुआ उसे लगा ऐसा तो हो ही नहीं सकता आपकी income double कैसे होगी अगर आप काम की बजाए घर में बैट करके मज़े करेंगे बहुत मुश्किल है तो जॉनी एक financial company में job करती है मंडे से लेकर के Saturday तक वो daily 12 घंटे office में काम करती है इस वज़े से उसके पास अपने दो बच्चों और husband के लिए time ही नहीं होता उसे हर time stress feel होता था और सबसे बड़ी मुसीबत तो ये थी कि उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर इसका solution क्या है समाधान क्या है जब उसने Brian से ये सारी बाते discuss की तो सबसे पहले Brian ने उसे एक list बनाने को कहा ये उन कामों की list थी जो जो जोनी को एक महीने के अंदर करने थे उसकी list में total 16 यानि की 16 tasks थे Brian ने उसे पूछा कि इस list में ऐसा कौन सा काम है जो तुम सारा दिन करो तो तुम्हारी company को बड़ा फायदा देगा जोनी ने एक बड़े ब्रायन ने कहा कि ये तीनों task तुम्हारी 90% responsibility है इसका मतलब था कि बागी के 13 tasks यानि की 10% काम ऐसे थे जो irrelevant यानि फिजूल के थे लेकिन जोनी उन्हें कुछ जादा ही importance दे रही थी और इस वज़े से वो अपनी family life को enjoy नहीं कर पा रही थी इन कामों को वो दूसरों से भी करवा सकती थी जादी ने ब्रायन की बात पर गौर किया और उसे लगा कि वो सही बोल रहा है फिर उसने अपने बॉस के पास जा करके उससे help करने को बोला जादी ने उसे बोला कि अगर वो अपनी जॉब से related उन तीन टास्क पर maximum focus करे तो काफी effective result मिल सकता है अब ये confession करने के बाद बॉस उसकी बात मान गया और अब जॉणी अपने काम में पहले से बहतर result देती है उसने अपने तीनों टास्क बहुत ही शानदार तरीके से पूरे किये दो महीने बाद उसका office time भी change हो गया अब वो normal 8 घंटे काम करती है वो भी बस Monday से Friday तो Brian ने अपना promise पूरा कर दिखाया जोनी की income भी double हुई और उसके पास family के लिए अब जादा time भी है वो अपने बच्चों और पती के साथ quality time भी spend करती है जो कि उसे बड़ा ही सुकून देता है तो इस प्यारी सी कहानी की learning के साथ अब आगे बात करते हैं दूसरों के साथ बना कर रखने की आदत तो अब ये करना कैसे है और इसका फाइदा क्या है आईए जानते हैं तीन ऐसी great habits है जिनसे आपके सारे relationship इंप्रूव हो सकते हैं सुधर सकते है पहली आदत है acceptance यानि की दूसरों को स्वीकार करना खास कर parents, spouse और बच्चों के लिए ये काफी जादा important है वो जैसे है वैसी ही उन्हें accept करना सीखिए उन्हें change करने की कोशिश मत करो उनकी कमजोरियों को भी accept कर लीजिए वो जैसे है वैसे ही आप उन्हें प्यार करना सीखो प्यार में कोई शर्त नहीं होती आप जिसे चाहते हो उसे उसकी खूबियों और कमियों के साथ प्यार करो acceptance शो कराने का एक simple सा तरीका है आपकी smile जो लोग आपकी life में important है उन्हें जब भी देखो तो मुस्कुरा के देखो उन्हें feel कराओ कि आप उन्हें देख करके खुश हो एक अच्छी relationship में gratitude यानी एहसान मंद या शुक्र गुजार होना काफी जरूरी होता है इसलिए अपनी family और दोस्तों को thank you बोलना ना भूले अपने हर दिन के लिए उपर वाले का शुक्रिया अदा कीजिए कि उसने आपको अच्छी सेहत दी है आपके पास एक job है दो वक्त का खाना मिल रहा है और आपकी family सुरक्षित है अपने partner को thank you कहिए जो वो आपका ध्यान रखते है अपने बच्चों को भी thank you बोलिए जब वो अपना home work करते है हर उस इंसान को thank you बोलिए जो आपको किसी ना किसी तरह से मदद करते है तीसरी habit है तारीफ करना यानि compliment देना जब हम किसी को compliments देते हैं तो उसे बड़ा अच्छा लगता है तारीफ सुनकर लोग ना सिर्फ positive feel करते हैं बलकि और भी बहतर perform करते हैं इसका effect कुछ boom ring जैसा है आप positive energy send करते हो तो आपके पास भी positive energy lot कराती है लोगों के काम की या उनकी खास quality की तारीफ कीजिए अगर कोई hard working है या time का punctual है तो उसे compliment दीजिए किसी की car आपको अच्छी लगी या उनके कपड़े आपको पसंद आए तो तारीफ कीजिए तारीफ करने से आप दूसरों को comfortable feel करवाते हैं और फिर relationship को maintain करना easy हो जाता है लेकिन तारीफ हमेशा सलीके से कीजिए उन्हें ऐसा लगी कि आप सच में उनकी तारीफ कर रहे है एक बार इसे अपनी habit बना की देखो फिर आप rose positive feel करोगे तो इन तीन powerful habits के बारे में जानने के बाद अब आगे बात करते है the habits for health and well-being यानि कि क्या आप भी slim होना चाहते हैं एक healthy और fit body किसे पसंद नहीं है सबको पसंद है हर कोई चाहेगा कि उसके पास एक healthy body हो जो हर बिमारी से दूर हो इसके लिए Brian Tracy एक simple advice देते हैं उन्होंने तीन white जहर के नाम बताएं है जिनसे हमें दूर रहना है यह है sugar, salt और मैदा जैसे कि John फ्लॉरिडा के एक office में काम करता है वो Brian Tracy का fan है एक दिन उसने Brian को एक letter लिखा और बताया कि वो कई सालों से उनके audio lecture सुनता आ रहा है उसने Brian की सारी advice apply की जिसकी वज़े से आज उसके life इतनी अच्छी है वो bagger से अमीर आदमी बना है जॉन दस सालों की मेहनत के बाद अपनी company में एक top manager बना है हालंकि वो Brian से अपनी एक problem का solution चाहता है दरसल जॉन ओवरवेट है काफी जादा उसका वज़न है उसने काफी तरह की diet को try करके देखा मगर कोई फर्क नहीं पड़ा और फिर उसने Brian के audio lecture से तीन white poison के बारे में सुना उसने इने study किया और जो भी guideline दे रखी थी उन्हें strictly follow करना शुरू कर दिया सिर्फ तीन महीनों के अंदर उसने 20 pound weight lose किया जॉन अब पहले से जादा slim trim और active हो गया उसका self esteem भी high रहता है वो इतना fit हो गया है कि उसे अपना पूरा wardrobe ही change करना पड़ा जबसे उसने अपनी diet से sugar, salt और मैदा को हटाया तब से उसकी body और life में काफी सारे positive changes आ गए हैं अगर fit body चाहिए तो हमें हर तरह के processed food या fast food और junk से दूर रहना चाहिए processed और junk food में sugar और salt काफी high level में होते हैं जो हमारी body और हमारे mind के लिए नुकसान दाई होते हैं harmful होते हैं body पर उनका काफी negative effect पड़ता है आपको soft drink और मीठे से भी जितना हो सके परहेज करना चाहिए bread और pistries मैदे से बनती है जिसमें nutrition ना के बराबर होता है जबकि whole grains health के लिए काफी अच्छे माने जाते हैं क्योंकि ये fiber, vitamin और mineral से भरपूर होते हैं तो अपनी diet में खूब सारी सबजियां और फलों को शामिल कीजिए beans और दाले भी आप ज़्यादा से ज़्यादा खाईए आपकी आधी से ज़्यादा बिबारियों का इलाज एक अच्छी diet में छुपा है healthy diet लेने से आप heart attack मोटा पे और cancer जैसी बिमारियों से बचे रहेंगे तो इस बहुत ही बढ़िया सी advice के साथ अब आगे बात करते हैं character और leadership की habits के बारे में तो इसे समझने के लिए एक सवाल है कि आप लोगों को किस रूप में याद आना चाहेंगे आपके जाने के बाद लोग आपको कैसे याद रखेंगे ये depend करता है आपके आज के character पर जब आप इस दुनिया से जाओ तो लोग आपके बारे में अच्छा बोले और अच्छा सोचे इसके लिए जरूरी है कि आप अपने आज के behavior पर ध्यान दे इसलिए जितनी आप दूसरों की help कर सकते हो करो जितना आप अच्छे रिष्टे बना सकते हो बना लो अल्फरेड नोबिल नोबिल प्राइस के founder थे काफी टाइम पहले उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि उनके पूरी life ही बदल गई उनके भाई की death हो गई थी Stockholm newspaper ने एक गलती कर दी थी उन्होंने अल्फरेड के भाई के बजाए अल्फरेड का नाम चाप दिया था और बहुत से लोगों ने सोचा कि अल्फरेड मर गए है वो एक chemist और एक inventor थे उन्होंने dynamite create किया था और इतना ही नहीं उस newspaper में लिखा हुआ था अल्फरेड नोबिल एक inventor थे जिन्होंने गन पाउडर बनाया था और जिसकी वज़े से पूरी दुनिया में war हुई और कई लोग बारे गए लेकिन अल्फरेड नहीं चाते थे कि लोग उन्हें एक विलेन के रूप में याद रखे और उस दिन के बाद से उन्होंने अच्छे काम करने शुरू कर दिये ताकि जब उनकी डेथ हो तो लोग उनकी अच्छाईयों को याद करे अपने सक्सेसफुल करियर में अल्फरेड ने काफी पैसा कमाया उनका कोई बच्चा नहीं था इसलिए उन्होंने नोबिल प्राइज स्टेबलिश किया हर साल नोबिल प्राइज के लिए किसी ऐसे इंसान को लिया जाता है जिसने वर्ल्ड पीस, लिटरेचर या साइंस की फिल्ड में कुछ बड़ा काम किया हो नोबिल प्राइज विनर को प्राइज बनी के साथ काफी इज़त और शोहरत भी मिलती है एक न्यूस पेपर की गलती से अल्फरेड नोबिल को एक बहतर इंसान बनने का मौका मिला आज भी उनके लेगेसी चली आ रही है जिसे पूरी दुनिया जानती है एक और अच्छी आदत है सक्सेस्फुल लोगों की बायोग्रफीज को पढ़ना इनसे आप काफी कुछ सीख सकते हो आपको पता चलेगा कि इन महान लोगों ने कैसे अपने कैरेक्टर को इंप्रूव किया और कैसे अपनी अपनी फिल्ड के एक्सपर्ट बने इनकी एक्स्ट्रा ओर्डिनरी लाइफ स्टोरीज आपको काफी मोटिवेट करेगी रिडिंग की हैबिट हमारी लाइफ में बहुत से positive changes लाती है किताबों से हमें वो value सीखने को मिलती है जो successful लोगों की life में होती है तो इस समरी में अब तक आपने जो कुछ भी सीखा जो भी जाना अगर इसकी practice आप करते रहेंगी तो एक दन आएगा जब आप भी इन लोगों की तरह successful बन जाएंगे और अपना millennia dream पूरा करेंगे और इसी के साथ time आ गया है इस summary के conclusion का आपने इस summary में power of thoughts के बारे में पढ़ा यानि कि thoughts की power के बारे में आपने summary से ये भी सीखा कि habits हमारी जिंदगी में कितनी important होती है आपको हमने उन आदतों के बारे में भी बताया जो आपको millennia बनने में मदद कर सकती है successful लोग सिर्फ financial यानि पैसे से ही अमीर नहीं होते बलकि उनके पास अच्छी health होती है एक प्यारी सी family life और मजबूत दोस्ती के रिष्टे होते है और उनके पास एक fulfilling career होता है जो उने satisfaction देता है इस summary में आपने उन सभी habits के बारे में जाना है जो आपके life के हर field यानि हर हिस्से को improve कर सकती है तो अब time आ चुका है life में उन चीजों को apply करने का जो आपने इस summary से जानी time आ गया है इन million dollar habits को practice करने का और इन्हें repeat करने का वैसे शुरुआत में थोड़ी बहुत परेशारी सबको होती है पर एक बार habits बन जाए तो फिर कोई भी मुश्किल नहीं होगी और ये habits ये आदते आपकी daily routine का part बन जाएगी और तब तो आपको effort भी नहीं करना पड़ेगा एक बात हमेशा याद रखिए जब भी आप habits की practice करते हो तो आप अपने millennia dream के एकदम और close आ जाते हो